एवरीवन, कैसे आप सब लोग? सो, आज हम पढ़ेंगे Magadha empire के बारे में क्योंकि वो बहुत इम्पोर्टेंट है। चंद्रगुप्त मौर्य के पहले जो एम्पायर था वो था नंदा डायनेस्टी, एंड जो नंदा डायनेस्टी है वो पार्ट ऑफ Magadha empire ही है। सो, वो पढ़ना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगर हमें चंद्रगुप्त मौर्य पढ़ना है तो उससे पहले जो नंदा डायनेस्टी थी वो कैसे आई और वो कैसे कोलैप्स हो गई उसके बारे में भी हमें पढ़ना इम्पोर्टेंट है। So let's start. Six to four century के बीच में अवंती, मगध, कोसाला एंड वास्ता जैसी चार स्टेट ही बची थी, क्योंकि महाजनपदास कितनी है, सिक्सटीन स्टेट है। तो ये आपस में ही क्या कर रहे थे, लड़ाई कर रहे थे ताकि ये अपनी ये जो चार स्टेट्स हैं यही बची थी, ये अपने आप को क्या बताना चाहते थे, पावरफुल बताना चाहते थे। इसीलिए इन चारों में से जितनी भी सिक्सटीन स्टेट है ये इसके आगे इसके ही पीछे लड़ते थे ताकि अपना जो टेरिटरी है उसको टेरिटोरियल एरिया को बढ़ा सके। जैसे कोसाला ने अपने आसपास के एरिया को, कुरु को, इन सबको क्या किया था, कंकर कर दिया था। Then वात्सा जो है उसने भी अपने आसपास के एरिया को कंकर किया था, देन मगध ने भी किया था। तो ऐसा माना जाता था कि जो मगध है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है ड्यूरिंग दिस टाइम। इस टाइम में जो इस सेंचुरी के बीच में जो मगध था वो सबसे पावरफुल माना जाता था। सिक्स सेंचुरी के और फोर्थ सेंचुरी के बीच में स्ट्रगल हुआ था इन चारों स्टेट्स में, जिन्होंने उन जो सिक्सटीन महाजनपदास हैं उनको क्या किया था, अपने अंडर ले लिया था। तो ये एक दूसरे के साथ लड़ते क्यों थे, फॉर सुपरमेसी के लिए लड़ते थे। इसीलिए ये जो बड़ा किंगडम था मगध एमर्ज हुआ, मोस्ट पावरफुल वन था और इसमें एक फाउंडिंग एम्पायर भी था। मगध जो है वो सिचुएट कहाँ पे है, बिहार में है। ऐसा माना जाता है कि जरासंधा जो हैं वो डिसेंट यानी कि बेटे थे वृद्ध बिहार द्रता जो थे उनके, और ये फाउंडर थे किसके, Magadha empire के। तो ऐसे माना जाता है कि जो जरासंधा जी हैं वो फाउंडर है Magadha empire के। और जरासंधा एंड वृद्ध बिहार द्रता की बातें की गई है महाभारता के अंडर भी। सो, हमने अभी क्या पढ़ा कि सिक्स टू फोर सेंचुरी के बीच में मगध, कोसाला, वास्ता जैसी और अवंती जैसी जो स्टेट्स थी वो बची रही। बाकी जो सिक्सटीन महाजनपदास थे वो क्या हो गए थे, इन्हीं के अंडर कंकर हो गए थे, क्योंकि ये जो चारों स्टेट्स थी एक दूसरे के साथ लड़ रही थी फॉर सुपरमेसी। इस सुपरमेसी के लड़ते लड़ते जो मगध है वो एक बड़ा मोस्ट पावरफुल एक बड़ा स्टेट एमर्ज होके आया। मगध जो है वो बिहार में सिचुएट है एंड जो जरासंधा जी हैं वो फाउंडर हैं किसके, Magadha empire के। कॉज क्या था कि Magadha empire को सक्सेस मिली, सक्सेस इसलिए मिली क्योंकि उनका जो जोग्राफिकल एरिया था वो रिच सोर्स था किसमें, आयरन में, because of the richest iron deposit जो कि राजगृहा के आसपास मिलता था, जो कि अर्लीस्ट कैपिटल थी मगध की। सो, आपको याद होगा कि कल मैंने जो आपको क्वेश्चंस करवाए थे एमसीक्यूज, उसमें लिखा गया था कि अर्लीस्ट कैपिटल ऑफ मगध की कौन सी है, तो वो है राजगृहा।
राजगृह है earliest capital of Magadha. So so, वो जो आयरन होता था उसको यूज़ किया जाता था वेपन्स के लिए। मगध ने अपना सेंटर जो था, जो गंगा के आसपास का जो प्लेन एरिया था उसके अंडर रख दिया था। वो जंगल को क्लियर करते थे और सॉइल को फर्टाइल बनाते थे ताकि उनको खाना भी वहाँ पे अवेलेबल अवेलेबल होता था। स्पेशल एडवांटेज थी यानी कि मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन अच्छा था। मगध जो था वो सबसे पहला था स्टेट जिसने एलिफेंट को वॉर के लिए यूज़ किया अपने नेबरिंग जो स्टेट्स हैं उनके साथ लड़ने के लिए। सो, आपको ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि फर्स्ट स्टेट जो है कौन था जिसने एलिफेंट्स को यूज़ किया एज अ वॉर, तो वो थी मगध। इन्होंने हॉर्स एंड चैरियट को भी यूज़ किया था। सो, अभी तक हमने पढ़ा कि जो चार जो पावरफुल स्टेट्स थी मगध, कोसाला, वास्ता एंड अवंती, ये एक दूसरे के साथ लड़ रही थी फॉर सुपरमेसी। एंड जो जरासंधा जी हैं वो Magadha empire के फाउंडर हैं। एंड मगध जो है वो सिचुएट कहाँ पे, बिहार में है। कॉजेज़ क्या थे Magadha empire के सक्सेस के कि वो जो एरिया के आसपास रहते थे, राजगृह के आसपास रहते थे, वहाँ पे रिच डिपॉजिट्स थे आयरन के एंड आयरन को यूज़ करते थे फॉर मेकिंग वेपन्स। तो ये मिडिल प्लेन गंगेटिक यानी कि गंगा के प्लेन के आसपास रहते थे, जंगल को क्लियर करते थे, फर्टाइल सॉइल को यूज़ करते थे for food surpluses. Military organisation बहुत अच्छा था एंड मगध पहला एम्पायर था जिसने एलिफेंट को यूज़ किया for war purpose, horse and chariot को भी यूज़ करते थे। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एक्सपेंशन था Magadha empire का वो कितना था। ये पूरा एक्सपेंशन था Magadha empire का। Then हम मूव करते हैं कि जो Magadha empire है अगर हम इसे पढ़ना चाहें तो हम इसमें तीन डायनेस्टीज़ को पढ़ते हैं, हरियंका डायनेस्टी को, शिशुंगा डायनेस्टी को एंड नंदा डायनेस्टी को पढ़ते हैं। हरियंका डायनेस्टी 544 बीसी से 492 बीसी, ईयर याद रखना इंपॉर्टेंट है, हर एक जगह में अलग अलग ईयर होंगे, हर एक बुक्स में अलग ईयर होंगे। सो, मैंने ये एन सी ई आर टी से लिए हैं तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। शिशुनागा डायनेस्टी 412 बीसी से 344 बीसी, 344 बीसी से नंदा डायनेस्टी आती है 323 बीसी तक। पहले हम पढ़ेंगे हरियंका डायनेस्टी 544 से बीसी से लेके 492 बीसी तक। इसके जो फाउंडर थे वो कौन थे? बिंबिसारा, जिसको श्रोनिका भी बोला जाता है। बिंबिसारा जो है फाउंडर ऑफ है हरियंका डायनेस्टी के। ये फर्स्ट किंग थे जिनके पास स्टैंडिंग आर्मी थी। तो आपको ऐसे क्वेश्चन आ सकता है was the first king to have a standing army, तो वो थे बिंबिसारा जी जिनके पास स्टैंडिंग आर्मी थी और जिसको हम सेनियाना या फिर मकारिया भी बोलते हैं। ये कंटेम्प्रेरी थे यानी कि किसको फॉलो करते थे? गौतम बुद्धा को। इन्होंने किस प्रिंसेस से शादी की? कोसाला की जो प्रिंसेस थी कोसाला देवी, महाकोसाला भी बोला जाता है, sister of Kosala king Prasant ji की बहन से इन्होंने शादी की थी। इन्होंने तीन शादियां की थी, लिच्छव लिच्छवी जो प्रिंसेस थी उससे भी की थी एंड then जो मद्रास की जो थी, मद्रास किंग की जो थी खेमा डॉटर ऑफ मद्रास, इससे भी शादी की थी। विच हेल्प हिम एक्सपेंशन और इन्होंने इसे शादी क्यों की थी? ताकि जो इनका एम्पायर है वो और ज़्यादा फैले। तो इन्होंने तीन शादियाँ की थी। पहली थी कौन? कोसाला देवी जो प्रिंसेस थी कोसाला की, एंड then Licchavi की प्रिंसेस चेलाना, एंड then खेमा जो थी प्रिंसेस मद्रास किंग की। इन्होंने काशी जो था एज ए डवरी यानी कि दहेज में जब उनकी शादी हुई थी, प्रसंत जी जो कोसाला के राजा थे, उन्होंने काशी जो एरिया था वो किससे लिया शादी दहेज में? इनसे लिया था, प्रसंत जी से लिया था। फिर इन्होंने कॉन्कर किया आगरा को। इन्होंने अपना फिजिशियन पर्सनल जो पर्सनल फिजिशियन था जीविका, उसको उज्जैन में भेजा। When Avanti का जो किंग था प्रद्योदया, उनको जॉइंटिस हुआ था। सो आपको इसमें मेन चीज़ क्या याद रखनी है कि फाउंडर ऑफ हरियंका डायनेस्टी कौन है? बिंबिसारा जी हैं। और इन्होंने जो है डवरी में क्या लिया था, जो काशी का एरिया था प्रसंत जी जो कोशाला के राजा थे उनसे लिया था। उन्होंने आगरा को कनकर किया और उन्होंने अपना पर्सनल फिजिशियन जो था जीविका जिसको बोला जाता है, उन्होंने उज्जैन में भेजा जब प्रत्योदया जो थे वो उनको जॉइंटिस हुआ था। इन्होंने अपनी जो कैपिटल थी, जो वो न्यू, इन्होंने न्यू सिटी ऑफ कैपिटल उन्होंने लाई, वो कहाँ पे थी? राजगृहा में थी। तो कैपिटल कहाँ थी इनकी? राजगृहा में। Then हम पढ़ते हैं अजात शत्रु, जिनको कुनिका भी बोला जाता है, 492 टू 460 बीसी। बिंबिसारा का जो बेटा था अजात शत्रु, उस बिंबिसारा को सक्सीड किसने किया? उनका बेटा जो था अजातशत्रु, उन्होंने उसे सक्सीड किया था। उन्होंने अपने फादर को मार दिया और उनका जो थ्रोन था वो ले लिया, यानी कि अजातशत्रु ने किसको मार दिया था? बिंबिसारा को मार दिया था और उनका जो थ्रोन था वो खुद सीज कर लिया था। वो बहुत ज़्यादा ही एग्रेसिव थे और एग्रेसिव पॉलिसी को अडॉप्ट करते थे। इन्होंने कंट्रोल किया था over the area of Kashi, broke कर दिया था and relation by attacking her matern his maternal uncle. इन्होंने अपने मैटरनल अंकल जो थे प्रसंत देव जी, इनको अटैक किया था और इनके जो एरिया था उसमें भी कब्जा कर लिया था। सो आप यहाँ पे इस मैप में देख सकते हैं कि जो हरियंका डायनेस्टी है और जो शिशुनंगा डायनेस्टी है वो सेम इसी एरिया तक फैली थी। ये जो एरिया है फ्रॉम राजगृह वाराणसी यहाँ से उज्जैन तक, ये जो एरिया है ये किसका है? Haryanka dynasty and Shishunaga dynasty जो थी वो यहाँ तक ही, इस एरिया तक ही फैली हुई थी। सो अजातशत्रु जी बहुत ज़्यादा ही एग्रेसिव थे। इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया वैशाली कैपिटल जो लिच्छव लिच्छवी किंग की थी। वजी जो थी वो उन पे नज़र अजातशत्रु की बहुत ज़्यादा थी, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा लेंथी भी था। इनको सोलह साल लगे थे जो वजी है इसको अपने कैपिटल बनाने में। इन्होंने वजी को डिफीट किया। उन्होंने क्या किया, उनके लोगों में जो वजी के लोग थे उनके अंदर क्या किया, उनके अंदर नफ़रत पैदा की, उन लोगों के अंदर नफ़रत पैदा की। और तीन इम्पोर्टेंट लोग थे जो वजी के डिफीट में जो है इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एक था सुनीधा एंड वटासाकर, जो कि अजातशत्रु के डिप्लोमेटिक मिनिस्टर्स थे, जिन्होंने बीज बोए थे, यानी कि उन्होंने नफ़रत पैदा की थी वजी के जितने भी लोग हैं उनके अंडर जो थी, जो वजी का राजा है उसके लिए नफ़रत पैदा की थी। राता मुसला जो था एक चैरियट था, और ये महा महाशील कांता का जो था एक वॉर इंजन था। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपको याद होनी चाहिए, सुनिधि एंड वतासागर, रातामुलसा एंड महाशील कंतका। ये तीन इंपॉर्टेंट है जो अजातशत्रु के इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं due to the defeat of Vajji. तो वाजी को डिफीट करने के लिए इन तीनों का इंपॉर्टेंट रोल था। वाजी में इनका इम्पोर्टेंट रोल ये था कि इन्होंने जो वाजी के लोग थे उसमें नफ़रत पैदा की उन, उसके किंग के लिए। तो इन्होंने इन्होंने क्या किया, एक डिप्लोमेसी की ताकि वो जो वाजी है वो इनके अंडर आ जाए। इसी के अकॉर्डिंग जो काशी और वैशाली था वो भी मगध में ऐड हो गया था, मेकिंग इसको टेरिटरी को बहुत ज़्यादा ही पावरफुल कर लिया। फिर उसके बाद उन्होंने अपना फोर्ट जो था राजगृहा में बनाया एंड एक वॉच फोर्ट बनाया कहाँ पे, जलादुर्गा में, विलेज है Patalu on the bank of Ganga. So आपको अजातशत्रु में क्या समझ आए कि अजातशत्रु जो थे वो बहुत ज़्यादा ही एग्रेसिव थे। इन्होंने अपने फादर को मार दिया था ताकि इनका जो थ्रोन है वो वो ले सके। उन्होंने अपने मैटरनल जो अंकल हैं यानी कि इनके मदर के जो अंक भाई थे उनको भी इन्होंने क्या किया था, अटैक किया था। इन्होंने कोसाला किंग को, कोसाला जो एरिया था उसको भी इन्होंने अपने कब्ज़े में ले लिया। इन्होंने लिच्छवी जो लिच्छवी की जो कैपिटल थी वैशाली उसे भी अपने अंडर ले लिया था। एंड then वाजी भी इनकी नज़रों पे थी। सोलह साल हो गए थे इनको उसके अटैक करते हुए, बट ये वाजी को नहीं ले पाए। बट उन्होंने वाजी को कैसे लिया, उनके जो लोग थे वहाँ पे इन्होंने क्या किया था, नफ़रत के जो बीज बोए थे उस वजह से उन्होंने जो वाजी है अपने अंडर ले लिया था। सो, तीन इंपॉर्टेंट पर्सन रोल प्ले करते हैं जिसमें कि वाजी को डिफीट मिला था, वो है Sunidha and Vatasakar, Ratamusala and then Mahashilangkataka. तो ये तीन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इन्होंने वाजी जो था अपने अंडर ले लिया और अपना फोर्ट बिल्ड किया राजगृहा में।
Then है उज्जैन। ये जो तीनों हैं, जो बिंबसारा, अजात शत्रु एंड then Udayan, ये तीनों जो हैं ये तीनों हर्यंका डायनेस्टी के हैं। अजात शत्रु को उसके बेटे ने उदयन ने सक्सीड किया। इसका रीजन इंपॉर्टेंट बिकॉज इन्होंने अपनी जो कैपिटल सिटी थी वो पाटलिपुत्रा में चेंज कर दी। सबसे पहले हमने देखा था कि Magadha empire के सबसे अर्लीस्ट कैपिटल क्या है, तो वो थी राजगृहा, राजगृहा थी। उसके बाद किसके टाइम पीरियड में जो कैपिटल है वो पाटलिपुत्रा बनी, वो उदयन के टाइम पीरियड में क्या बनी थी, पाटलिपुत्रा कैपिटल बनी थी। राजगृहा से कहाँ चली गई कैपिटल, पाटलिपुत्र। उदयन को बाकी अनुराधा, मुंडा, नागा, नागा दस्का, इन सब रूलर्स जो ये बहुत वीक रूलर्स थे, इन्होंने इससे क्या किया, सक्सीड कर लिया। अब देन है शिशुनागा डायनेस्टी। शिशुनागा डायनेस्टी है 412 से लेके 344 बीसी तक। Nagadaska was unworthy to rule, यानी कि जो नागादस्का जो थे इसके शिशुनागा डायनेस्टी के, ये अच्छे रूलर नहीं थे, तो लोग जो थे इनसे बहुत ज़्यादा थक चुके थे, तो इन्होंने शिशुअंगा को अपना किंग चुन लिया। और जो शिशुनागा थे वो मिनिस्टर थे किसके, नागदस्का के मिनिस्टर थे, तो लोगों ने चुना किसको, शिशुनागा को as a king. Important achievement क्या थी शिशुनागा डायनेस्टी की, कि इन्होंने, इन्होंने डिस्ट्रक्ट, डिस्ट्रक्ट किया था ऑफ द प्रयादोता, ये पी है, प्रयादोत्या डायनेस्टी ऑफ अवंती। तो इसीलिए जो ओल्ड राइवलरी चल रही थी बिटवीन मगध एंड अवंती वो ख़त्म हो गई थी, यानी कि प्रयादोत्या का जो अवंती डायनेस्टी थी उसे ख़त्म कर लिया था, इसलिए जो मगध और अवंती के बीच में जो लड़ाइयाँ चल रही थी वो भी ख़त्म हो गई थी। फिर जो अवंती था वो भी किसका पार्ट बन गया था, मगध रूलर का पार्ट बन गया था। फिर देन जो शिशुनागा है वो सक्सीड किए गए थे बाय कालाशोका, यानी कि काकावर्ना। इसका रीजन इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके टाइम पे ही क्या हुआ था, सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वैशाली में इन 383 बीसी में। सो ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। मे बी ऐसे भी पूछा जाए कि किसके पीरियड, कौन सी डायनेस्टी के टाइम पे सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, तो वो हुई थी शिशुनागा डायनेस्टी के टाइम पे। देन है नंदा डायनेस्टी 344 टू 323 बीसी। ये non Kshatriya, first non Kshatriya dynasty ruled for 100 years, most important है। एंड आप यहाँ इस मैप में देख सकते हैं कि जो नंदा डायनेस्टी थी कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है। 100 ईयर्स तक इन्होंने रूल किया। ये फर्स्ट नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी थी। शिशुनागा डायनेस्टी को ओवरथ्रोन कर दिया बाय महापद्मा, जिसने एस्टेब्लिश किया नया किंग जिसका नाम है नंदा, नंदाज डायनेस्टी। महापद्मा को सबर सर बाक तरंकट भी बोला जाता है, यानी कि that is uprighter of the Kshatriyas and Arsanja that is owner of the huge army.
The Puranas call Mahapadma Ekrat. Puranas ने महापद्मा को इकरत कहा है, that is the sole monarch. He seems to have overthrown all the dynasty which ruled at time of Shishunaga. Shishunagas के टाइम पे जितने भी डायनेस्टी थी उसे ओवरथ्रो किसने किया था? महापद्मा ने किया था, दैट इज नंदा डायनेस्टी ने। इनको first emperor of the Indian history भी कहा जाता है। Mahapadma succeeded his eight son by his eight son, यानी कि महापद्मा को कितने उसके एट सन ने उसे सक्सीड किया था। जो लास्ट थी वो कौन थे? धनानंद थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका बार बार जो चंद्रगुप्त का टाइम पीरियड है उसमें जिक्र किया गया है। It was during this time Dhanananda जो था उनके टाइम पीरियड में ही अलेक्जेंडर जो थे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में आए थे। धनानंद डायनेस्टी जो थी came to an end in 322 से 321 बीसी में ये एंड हो गई थी, बिकॉज, uh, मौर्यन एम्पायर आ गए थे, उनको ओवरथ्रो किया था, uh, ओवरथ्रो किया गया था नंदा डायनेस्टी को by Mauryans with the help of Chanakya. So वो हम तो, um, मौर्यन एम्पायर में पढ़ेंगे, तो यहाँ आप मैप में देख लीजिए जो, अ, कितना बड़ा एम्पायर खड़ा किया गया था बाय नंदा रूलर। तो ये जो ब्राउन शेड है ये सारा किसका है? नंदा डायनेस्टी का ही है कि नंदा डायनेस्टी जो थी कहाँ से कहाँ तक थी। तो नंदा डायनेस्टी नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। महापद्मन जी थे, उन्होंने, उन्होंने ही ओवरथ्रो किया था शिशुनागा डायनेस्टी को। सो इनके जो लास्ट सन थे उनका नाम है धनानंद, तो ये याद रखिएगा धनानंद था और ओवरथ्रो किया गया था बाय मौर्यन एम्पायर। अब है ओरिजिन ऑफ मौर्यन एम्पायर। पहले ब्राह्मिकल टेक्स्ट में ऐसा बोला जाता था कि जो मौर्यन है वो बॉर्न टू मूरा है, डैट इज शूद्र वुमेन जो थी उनसे बिलोंग करते हैं। एंड बुद्धिस्ट टेक्स्ट में कहा जाता है कि ये क्षत्रिय क्लान से बिलोंग करता है, यानी कि मौर्य जो है वो कहाँ से वर्ड आया है, came from the place of full of peacock से। देन ये है मौर्यन एम्पायर। सो आप देख सकते हैं कि जो ब्राउन एरिया है, ब्राउन शेडेड एरिया, तो यहाँ पे जो है ये पूरा जो कवर किया गया है by Mauryan empire. Chandragupta Maurya 322 BC to 298 BC, greatest ruler in the Indian history भी बोला जाता है इन्हें। चंद्रगुप्त मौर्य ने लास्ट डी थ्रोन किया था लास्ट रूलर को धनानंद, मैंने अभी आपको ऊपर पढ़ाया। उन्होंने उनकी जो कैपिटल थी पाटलिपुत्रा को उसे ऑक्यूपाई कर लिया था with the help of Kautilya, that is Chanakya भी उसे बोला जाता है। 305 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने डिफीट किया सेल्यूकस निकेटर को, हु सरेंडर ए वास्ट टेरिटरी, जिसने कि अपनी सारी टेरिटरी जैसे कि एरिया, अर्चोसिया, गैरडोसिया एंड पैरम पेंसोडा जो काबुल में है, In return of 500 elephant, यानी कि ये सब जो थी चंद्रगुप्त मौर्य ने ये सारी टेरिटरी जो थी सेल्यूकस निकेटर से ले ली थी, यानी कि लड़ाई में ले ली थी। इन रिटर्न जो चंद्रगुप्त मौर्य ने है उन्होंने उन्हें 500 एलिफेंट्स दिए थे। फिर जैसे ही यह लड़ाई हुई उसके बाद इन्होंने एक ट्रीटी साइन की बिटवीन चंद्रगुप्त मौर्य एंड सेल्यूकस। एक ट्रीटी साइन हुई जैसे कि जो हिंदकुश है वो एक बाउंड्री लाइन बनेगी इन स्टेट्स के बीच में। हिंदकुश यानी कि जो अफगानिस्तान, जो हिमालयन रेंज है, अफगानिस्तान की जो हिमालयन रेंज है उसे हिंदकुश बोला जाता है। तो वहाँ तक क्या होगा, इनकी बाउंड्री लाइन बनेगी किसकी, चंद्रगुप्त मौर्य की एंड सेल्यूकस की। मेगाथेसिस जो थे ग्रीक एम्बेसडर थे जिनको भेजा गया था चंद्रगुप्त मौर्य के पास बाय सेल्यूकस निकेटर ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने एम्ब्रेस करते थे जैनिज्म को। फिर उसके बाद वो कहाँ चले गए, चंद्रगिरी हिली हिल्स चले गए एट श्रवणबेलगोला कर्नाटका में विद भद्रबाहु, जहाँ पे वो स्लो स्टार्वेशन की वजह से मर गए थे। Chandragupta Maurya for the first time the whole northern India was united. Trade flourish हुआ था, एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा रेगुलेट हुआ था, वेट मेजर्स वर स्टैंडर्डाइज हुए थे और मनी जो थी उसका इस्तेमाल हुआ था। सेकंड आ जाते हैं बिंदुसारा। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद किसने सक्सीड किया, उनके बेटे ने जिनका नाम है बिंदुसारा। इंपॉर्टेंट लिंक्स थे इनके ग्रीक प्रिंसेस के साथ। इनका जो बेटा था अशोका वो ग्रेटेस्ट किंग था मौर्यन रूलर का। अब according to the Buddhist tradition के अकॉर्डिंग जो अशोका था वो बहुत ज़्यादा ही क्रूअल था अपने टाइम में। उन्होंने अपने 99 ब्रदर्स को आ, मार दिया था ताकि वो थ्रोन पे बैठ जाएं। ये स्टेटस स्टेट में मिथिकल भी हो सकती हैं क्योंकि अशोका की बायोग्राफी जो है वो बुद्धिस्ट ऑथर्स ने लिखी हुई है, वो फिक्शन से मिली हुई है, तो इसलिए हम इस चीज़ को सीरियसली नहीं लेते हैं। बिंदुसारा को ग्रीक कहते थे एज अमृतोचेट्स, यानी कि संस्कृत वर्ड से आया अमृत घाटा भी बोला जाता था। That is slayer of foes is said to have his arm to the Deccan up to the Mysore. तो आपको याद रखना है बिंदुसारा को अमृता घाटा या फिर अमृतोचेट्स भी बोला जाता था ग्रीक में, और संस्कृत में उनको अमृता घाटा भी बोला जाता था। वो आजीविका को पैटर्नाइज करते थे, that is Jainism का जो पैटर्न उसको पैटर्नाइज करते थे आजीविका को। सो आपने मुझे बताना है कि जो आजीविका है वो किसने दिया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आजीविका किसने दिया है। उनके फ्रेंडली रिलेशन थे सीरियन किंग्स के साथ, एंटीचस फर्स्ट जो थे उनके साथ उनके अच्छे रिलेशन थे। ग्रीक एम्बेसडर जो थे वो उसके कोर्ट में भी आते थे बिंदुसारा के। तो ये हैं बिंदुसारा जी, तो इनका ज़्यादा रोल नहीं बताया है। देन आते हम अपने चाणक्य के पास। चाणक्य पढ़ना इम्पोर्टेंट इसीलिए है क्योंकि यही वो हैं जिन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर नंदा डायनेस्टी को क्या किया था, ओवरथ्रो किया था। सो इनके लिए इनको पढ़ना इम्पोर्टेंट है इसीलिए। तो चाणक्य जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के टीचर थे।
चीफ मिनिस्टर भी थे, ब्राह्मण थे बर्थ से, टीचर थे, स्कॉलर थे एट टैक्सिला में। अदर नेम्स इनके अलग नाम है, विष्णु गुप्ता या कौटिल्या भी इन्हें बोला जाता है। तो Vishnu Gupta, Kautilya and then Chanakya, तीनों इन्हीं के नाम हैं। चाणक्य को इंडियन मैकियावेली भी कहा जाता है, चाणक्य को इंडियन मैकियावेली भी कहा जाता है। He was a minister in the court of Bindusara. Bindusara के कोर्ट में भी ये मिनिस्टर थे। मास्टर स्ट्रैटेजीज जो थी नंदा डायनेस्टी को ओवरथ्रो करने की, वो इन्हीं के पीछे, उसके पीछे इन्हीं का दिमाग था। Rise of Mauryan empire through his student Chandragupta Maurya. तो नंदा डायनेस्टी के पीछे इनका दिमाग क्यों था? क्योंकि जैसे ही ये नंदा किंग से मिलने गए थे तो इनको वहाँ से बहुत इंसल्ट करके निकाला गया था। तो वो जो बात थी वो इनके दिमाग में रह गई थी। तो इन्होंने क्या सोचा था कि अब मैं क्या करूँगा कि जो नंदा रूलर है उसे ख़त्म करके ही रहूँगा। सो इन्होंने, इन्होंने स्ट्रैटेजीज बनाई थी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ और ओवरथ्रो कर दिया था नंदा किंग को। देन आ जाता है, इन्होंने क्या लिखा है, एक बुक का नाम है मोस्ट इम्पॉर्टेंट, that is Arthashastra, जिसमें इन्होंने मौर्यन जो एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन, उसके बारे में बताया है। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसमें फिफ्टीन बुक्स हैं और वन एटी चैप्टर्स हैं। सो, आज का हमारा बस यहीं तक है। कल हम अशोका पढ़ेंगे। सो, आज हमने आपको पढ़ाया है चंद्रगुप्त मौर्य एंड बिंदुसारा। देन हमने चाणक्य के बारे में थोड़ा पढ़ा है। उससे पहले हमने जो डायनेस्टीज़ थी, इंपॉर्टेंट डायनेस्टी जो Magadha empire के टाइम पे आई थी, उसको हमने पढ़ लिया है, क्योंकि वो पढ़ना इंपॉर्टेंट ज़्यादा इसीलिए था क्योंकि वो हमारे को चंद्रगुप्त का जो टाइम पीरियड है उसमें पूछा गया है, बार बार बातें की गई है, इसलिए वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। सो, आज का लेक्चर इतना ही। जिसने मेरे जो टेस्ट है कल वाला नहीं दिया है वो आप मेरे चैनल पे जाके टेस्ट दे सकते हैं, Sumera's classes for J K S S B. आप वहाँ जाके आप मेरा जो मैंने कल टेस्ट डाला था वो आप दे सकते हैं। सो, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अच्छे से और पढ़ते जाएँ। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको मेरा लेक्चर कैसा लगा। तब तक के लिए बाय बाय और अपना ख्याल रखें।